Top four best gaming smartphones under twenty five thousand rupees. So अगर आप भी अभी के टाइम पे पच्चीस हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज में एक ज़बरदस्त स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं जिससे आप हैवी लेवल तक की गेमिंग भी कर पाएँ, तो मैंने आज आपके लिए गिने चुने चार बेस्ट स्मार्टफोन्स को सेलेक्ट करा है जो कि आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज तक में देखने को मिल जाएंगे। और मैंने ऑलमोस्ट हर टाइप के यूज़र के लिए स्मार्टफोन्स को सेलेक्ट करा है, चाहे फिर आप एक गेमिंग यूज़र हैं या फिर आप एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहे हैं। सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बात करें अगर हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला Poco X six pro five G smartphone. और यह स्मार्टफोन आपको पच्चीस से छब्बीस हज़ार रुपीज़ की प्राइस रेंज में देखने को मिल जाएगा। और अगर आप इस सेल के दौरान परचेज करते हैं तो यह स्मार्टफोन आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ भी ईजिली देखने को मिल जाएगा। और पोको जो स्मार्टफोन कंपनी है वो कम बजट रेंज में अच्छे पावरफुल स्पेसिफिकेशंस देने के लिए मेनली जानी जाती है। सो आप अगर गेमिंग के तौर पर इस बजट प्राइस रेंज में सबसे बढ़िया स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं तो आप इस स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8300 का अल्ट्रा चिपसेट, जो कि 3.35 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड पावरफुल ऑक्टोकोर 5G processor है। और ये प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा फास्टेस्ट है। इसके अलावा आपको एट जी बी रैम सपोर्ट के साथ two hundred fifty six G B तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 67 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और जो प्रोसेसर आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलता है वो शायद ही आपको किसी और ब्रांड के साथ इस बजट प्राइस में देखने को मिले। इसके अलावा बात करें अगर इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की एक OLED स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred twenty into twenty seven hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred forty six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, एटीन हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। इसके अलावा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ वन हंड्रेड ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सो मैं तो कहूंगा कि बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस भी शायद ही आपको किसी स्मार्टफोन में देखने को मिले। इसके अलावा अगर बात करें एट द एंड इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको sixty four plus eight plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में ट्वेंटी फोर एफ पी एस पर अपनी वीडियोस को अल्ट्रा एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी सिक्सटीन मेगापिक्सल का काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है iQOO की तरफ से आने वाला iQOO Neo seven five G smartphone. और हो सकता है कि अभी के टाइम पे आपको इसकी प्राइसिंग जो है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की अराउंड देखने को मिल रही हो, बट जब भी कोई सेल आएगी या फिर नॉर्मल डेज में ये स्मार्टफोन under twenty five thousand rupees ही सेल होता है, तो तभी आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर करिएगा जब आपको यह smartphone under twenty five thousand rupees देखने को मिले।
और ये smartphone under 25000 rupees best performance and specifications के साथ देखने को मिल जाता है। सो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 8200 का एक 3.1 गीगाहर्ट्ज़ पे clocked powerful octa core 5G processor देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एट जीबी की रैम सपोर्ट के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ 120 वाट का फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको बैटरी स्पेसिफिकेशंस भी काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं एकदम गेमिंग यूजर्स के तौर पर। इसके बाद अगर हम बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.78 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred eighty eight P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, थर्टीन हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है एंड फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद वहीं पे अगर बात करें एट the end इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो वो भी आपको यहाँ पे काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, because आपको यहाँ पर sixty four plus two plus two mega pixel का ट्रिपल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोज़ को थर्टी एफ पी एस पर इजिली रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी सिक्सटीन मेगा पिक्सल का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो बात करें अगर ओवरऑल इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो मेरे हिसाब से ये एक परफेक्ट स्मार्टफोन है अगर आपको गेमिंग और कैमरे की स्पेसिफिकेशंस एक ही स्मार्टफोन में चाहिए। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है मोटोरोला की तरफ से आने वाला Moto Edge forty five G smartphone, जो कि आपको पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपीज़ की प्राइस रेंज में देखने को मिल जाएगा। तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लीन यूजर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा और मोटोरोला इसीलिए ज़्यादा मेनली जाना जाता है। इसके अलावा आपको I P sixty eight तक की रेटिंग भी देखने को मिल जाएगी और कुछ अदर प्रीमियम स्पेसिफिकेशंस आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएंगे। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 का एक 2.6 गीगाहर्ट्ज़ पर clocked powerful octa core 5G processor मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी की रैम सपोर्ट के साथ टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स जीबी की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी फोर्टी फोर हंड्रेड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ सिक्सटी एट वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है। इसके साथ साथ आपको वहीं पर डिस्प्ले के तौर पर भी सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंचेस की एक ओ एल ई डी स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred two P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको H D R ten plus का सपोर्ट मिल जाता है, ट्वेल्व हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है एंड यहीं पर आपको वन हंड्रेड फोर्टी फोर हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी मिल जाता है। इसके बाद एट the end वहीं पे अगर बात करें फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फोटोग्राफी फीचर्स के तौर पर फिफ्टी प्लस थर्टीन मेगा पिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी थर्टी टू मेगा का एक सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए आप बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला Infinix zero thirty five G smartphone, जो कि आपको twenty one twenty two thousand rupees के अराउंड देखने को मिल जाएगा। और ये स्मार्टफोन इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला one of the best gaming smartphone है इस बजट प्राइसिंग में। तो अगर आप एक इन्फिनिक्स स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं तो आप इस स्मार्टफोन के साथ बेशक जा सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 का एक 2.6 गीगाहर्ट्ज़ पे clocked powerful octa core 5G processor मिल जाता है, जहाँ पर आपको एट जीबी तक की रैम सपोर्ट एंड 256 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। इसके अलावा आपको 5000 एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 68 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड ये जो स्मार्टफोन है वो out of the box Android 13 पर वर्क करता है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.78 इंचेस की सेम एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि आपको iQOO G7 Pro में आपको देखने को मिलती है। और ये भी ten eighty into twenty four hundred pixels की ही है, जो कि three hundred eighty eight P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ 144 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर वहीं पे बात करें एट द एंड इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 108 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ 13 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम 4 की क्वालिटी में अपनी वीडियोस को 30 FPS पर अल्ट्रा एच डी में इजीली रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी 50 मेगापिक्सल का एक सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे top 4 best gaming smartphones जो कि आपको 25,000 रुपीज़ के अंडर में देखने को मिल जाते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।